हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रिया, स्वागत करती हूं आपके अपने channel baby and mom lifestyle में। फ्रेंड्स, बच्चों के सर्दियों में शुष्क और ठंडी हवा की वजह से गाल फटने लगते हैं और बड़ों के कंपैरिजन में बच्चों की जो स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, जिसकी वजह से उनको ये प्रॉब्लम ज़्यादा फेस करनी पड़ती है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बच्चे के गाल अगर फट गए हैं तो उनको कैसे ठीक किया जाए और अगर बच्चे के गाल अभी तक नहीं फटे हैं तो उनको कवर कैसे किया जाए ताकि उनको फटने से बचा सके। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे घरेलू तरीके बताऊंगी, वो अगर बड़े भी यूज़ करेंगे ना तो आपको भी जो गाल फटने की प्रॉब्लम है ना वो कभी नहीं होगी। और ये घरेलू तरीके आपके बच्चे को कोई भी नुकसान भी नहीं पहुंचाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो पहला है, आपको एक चम्मच मलाई और आधा चम्मच दूध लेना है, उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और जो सॉफ्ट सा मिक्सचर तैयार होता है उसको आप अपने बच्चे के चिक पर लगाइए। आप चाहें तो पूरे फेस पर लगा सकते हैं और ये नहाने से 10 मिनट पहले लगाइए ताकि 10 मिनट बाद बच्चे को नहला दीजिए, या फिर बच्चा नहीं भी नहा रहा है, आप उसका फेस वॉश कर रहे हैं तब भी आप 10 मिनट पहले लगा सकते हैं और इसके बाद में आप बच्चे का फेस वॉश कर दीजिए। फ्रेंड्स, बस इतना करने से आपके बच्चे के गाल अगर फट गए हैं तो ठीक हो जाएंगे और अगर नहीं फटे हैं तो सर्दी में कितनी भी ठंड हो जाए आपके बच्चे के गाल नहीं फटेंगे, बल्कि हमेशा सुंदर और मुलायम बने रहेंगे। सेकेंड है, आप बच्चे को एलोवेरा जेल लगा सकते हैं। बच्चे के फेस में लगाइए, दिन में दो से तीन बार लगाइए। फेस वॉश जैसे करते हैं या फिर नहलाते हैं बच्चे को, इसके बाद बॉडी लोशन लगाने की ज़रूरत पड़ती है, तो बॉडी लोशन की जगह अगर आप एलोवेरा जेल लगाते हैं तो इससे भी आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। नेचुरल एलोवेरा जेल लगाइए, लीफ ले लीजिए और उसको बीच से काट लीजिए और उससे जो गूदा निकलता है वो आप अपने बच्चे के फेस पर लगाइए। आप चाहें तो उससे हल्के हल्के हाथों से मालिश भी कर सकते हैं, ये भी आपके बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये अगर आपके बच्चे की गाल फट गए हैं ना तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, आपके बच्चे की स्किन को सॉफ्ट बना देता है। तीसरा है शहद। अगर आप अपने बच्चे के गालों पे शहद लगाते हैं, नहाने से 10 मिनट पहले शहद से मालिश कर दीजिए या फिर लगा दीजिए, ठीक है। इसके बाद में 10 मिनट बाद आप बच्चे को नहला दीजिए या फेस वॉश कर दीजिए। अगर आप ऐसा करती हैं तो कितनी भी ठंड क्यों ना पड़े, बच्चे के गाल हमेशा मुलायम और सुंदर बने रहेंगे और बच्चा हंसता खेलता रहेगा, उसको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching.